Hello, good evening everyone. Okay, hello, good evening Sheikh Khadija, good evening Shraddha Chaudhary, good evening Shreya Bhere, Harsh Vishe, V N Kedare, Samriddhi. Okay, paper discussion है बेटा, जो मॉर्निंग में अपना पेपर हुआ था ना, उसको मैं डिस्कस कर रहा हूँ अभी। Okay, good evening, good evening, good evening. हम्म, मेरी आवाज क्लियर है ना सभी को? ऑडियो एंड अपना video, I am clear, audible and visible, tell me now please. Sam,
Yes sir.
आवाज आ रही है बेटा मेरी?
Yes sir.
Okay, Shreya बेटा ने थम्स अप करके दिखाया। ओके, चलो ठीक है, जो मॉर्निंग का पेपर था उसको मैं डिस्कस कर रहा हूँ। बीस मिनट के अंदर अपन इसको सॉल्व करते हैं। चलिए, किंगडम एनिमेलिया का अपना जो सेकंड पार्ट था कॉर्डेट्स, मुझे आज उसके ऊपर बात करनी है। इसका जो फर्स्ट पार्ट था किंगडम एनिमेलिया का नॉन कॉर्डेट्स, वो हम खत्म कर चुके हैं, उसका पेपर भी हो चुका है, उसको मैं डिस्कस भी कर चुका हूँ। आज हम पढ़ने वाले हैं किंगडम एनिमेलिया का second part chordates. Non chordate के बाद अब जो सेकंड पार्ट है वो है आपका कॉर्डेट। ठीक है, चलो एक एक क्वेश्चन मैं निकालता जाऊंगा, हम बात करते जाएंगे, और जिसको जो डाउट रहेगा वो मुझसे लाइव क्लास में डायरेक्ट पूछ सकता है, बात कर सकता है। ओके, पहला क्वेश्चन है हमारा लिम्बलेस एम्फीबियन एज, यानी ऐसा एम्फीबियन जिसको पैर ही नहीं है, मतलब लिम्स होते हैं, जितने भी हम कॉर्डेट्स पढ़ते हैं लगभग सब में क्या आ जाता है, आप आगे के जो सुपर क्लास टेट्रापोडा पढ़ते हैं उसमें क्या आते हैं, चार लिम्स होते हैं कम से कम, ठीक है ना। लेकिन ये जो आपका एम्फीबियंस है इक्थियोफिश, ये लिम्बलेस होता है, तो लिम्बलेस एम्फीबियन का एग्जाम्पल क्या हो जाएगा बेटा, इक्थियोफिश हो जाएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन बेटा प्रीवियस एग्जाम में आया हुआ है और आगे चल के भी आता रहेगा, आई होप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, pick the mammal with true placenta. ये क्वेश्चन बहुत से बच्चों ने रॉन्ग किया था। आप जरा सोचो, जब मैंने आपको बताया था class mammal, class Mammalia, class mammal, मैंने आपको बोला था class mammal is divided into two sub class, Prototheria and Theria. Prototheria में आते हैं एग लेइंग मैमल्स, जैसे कि प्लेटिपस, अंडे देने वाले मैमल्स। और जो आपका सेकंड ग्रुप था सब क्लास का, वो था थीरिया। थीरिया के दो इंफ्रा क्लास थे, एक था मेटाथीरिया और एक था यूथीरिया। मेटाथीरिया को हम बोलते हैं मार्सुपिएलिया, और इनके पेट में, एब्डोमेन में एक पाउच होता है, उस पाउच को बोलते हैं मार्सुपियम, क्योंकि ये जो बेबी को बर्थ देते हैं ना, वो इमेच्योर बेबी होता है। मैं इसको बोल सकता हूँ दे आर ओवो बेबी पेरस। और बच्चा जब माँ के पाउच में रहता है ना, कंगारू का पेट में जो पाउच रहता है, उसी के अंदर क्या होता है, उसका ब्रेस्ट होता है, वहीं पर वो बच्चे माँ का दूध पीते रहते हैं। तो वो ट्रू प्लासेंटेलिया नहीं है बेटा।
जो हमारा इंफ्रा क्लास यूथीरिया है, इसी को बोलते हैं प्लासेंटेलिया। इसके बहुत सारे ऑर्डर्स हैं, जिसमें इंसान का ऑर्डर भी क्या आता है, प्राइमेट। तो याद रखना यूथीरियंस को हम क्या बोलते हैं, ट्रू प्लासेंटेलिया, जबकि कंगारू वाले ग्रुप को हम बोलते हैं मेटाथीरिया या फिर मार्सुपिएलिया। ओके, तो उसने पूछा था pick the mammal with true placenta, तो इसमें जो प्लेटिपस है ये तो आ जाएगा एग लेइंग मैमल्स, अंडे देने वाले मैमल्स में, तो ये तो नहीं हो सकता बेटा, ये नहीं हो सकता कैसे भी। दूसरा है अपना एकाइडना, ये भी उसी में आ जाएगा, ये भी नहीं हो सकता है। अगला क्या अपना कैंगारू, ये मेटाथीरिया में आ जाएगा, ये भी नहीं हो सकता है। अगला बचता है मोंगूस, मोंगूस सबने देखा होगा ना, सांप और मोंगूस की लड़ाई भी आपने देखी होगी। तो मोंगूस क्या है बेटा, यूथीरियंस है, ट्रू प्लासेंटा है, हमारा कजिन है ये। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ। ओके, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है अपना एंडोस्केलेटन is cartilaginous इन। कितना सिंपल क्वेश्चन है, यानी कौन से जो ऑप्शन है उनमें जो एंडोस्केलेटन है वो कार्टिलेज का बना है। चलो देखते हैं आगे। इलास्मोब्रैंक, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि एंडोस्केलेटन कार्टिलेज का किसमें बना होता है, कार्टिलेजिनस फिश में बना होता है, जिसको बोलते हैं इलास्मोब्रैंकाई। तो बिल्कुल ये भी जवाब सही है, ठीक है। डिप्नोई लंग फिश है, मोलस्का, ऑस्ट्रिक्थीज, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा इसका ये हो जाएगा। इलास्मोब्रैंकाई को हम क्या बोलते हैं बेटा, कार्टिलेजिनस फिश, मतलब शार्क। इनका जो एंडोस्केलेटन है वो कार्टिलेज का बना होता है। ये लंग फिश को बोलते हैं और मोलस्का, और ये बोनी फिश है, तो आप समझ गए इसमें तो हो ही नहीं सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखते हैं, आइए। An example of Agnatha jawless vertebrate, इसमें वो पूछ रहा है आपसे कि ऐसा वर्टिब्रेट का नाम बताओ जिसमें जॉ नहीं है, मतलब आग्नेथा विदाउट जॉ। सबको पता है इसमें एक ही क्लास आता था साइक्लोस्टोमेटा, और उसका एग्जाम्पल क्या था, कौन बताएगा?
Petromyzon.
Petromyzon, very good very good very good, ठीक है ना, क्योंकि लेबियो रोहिता बेटा क्या है, बोनी फिश का नाम है, रोहू मछली का नाम है ना। स्कॉलियोडॉन भी ये फिश का नाम है, शार्क का नाम है, डॉग फिश बोलते हैं। एम्फिऑक्सिस किसका एग्जाम्पल होता है, सिफेलोकॉर्डेटा का। तो आपका जो साइक्लोस्टोमेटा है उसमें आता है पेट्रोमाइजोन, कैसी को हम बोलते हैं लैम्प्रे। दूसरा एग्जाम्पल इसमें हैक फिश भी आता है, बट अपना ये आंसर मैच कर गया, तो चार नंबर क्वेश्चन का चार नंबर ऑप्शन ही करेक्ट होगा, समझे। चलो नेक्स्ट देखो बेटा जल्दी से। अगला है अपना which of the following statement is true. वो पूछता है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, फॉल्स नहीं है। ओके चलो पढ़ते हैं। ऑल कॉर्डेट्स आर वर्टिब्रेट्स, गलत।
सारे के सारे कॉर्डेट्स वर्टिब्रेट नहीं है। हाँ सारे के सारे वर्टिब्रेट्स कॉर्डेट हैं, ये बात समझ में आती है। दूसरा क्या बोलता है वो? ऑल वर्टिब्रेट्स आर कॉर्डेट्स, बिल्कुल सही हो सकता है ये। In vertebrates possess a tubular nerve cord, बिल्कुल गलत है ये। Non chordates have a vertebral column, ये भी गलत है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बेटा? ऑल वर्टिब्रेट्स आर कॉर्डेट। याद करो phylum Chordata is divided into three sub phylum, Urochordata, Cephalochordata and Vertebrata. तो आप जब इसको पढ़ोगे तो आप इसमें पाओगे कि जितने भी वर्टिब्रेट्स हैं वो कॉर्डेट्स तो हैं, लेकिन सारे कॉर्डेट्स वर्टिब्रेट्स नहीं हैं। ठीक, आगे देखो, an exclusive mammalian trait is, यानी ऐसा कौन सा करेक्टर है जो सिर्फ और सिर्फ मैमल्स में ही मिलता है। ये पता है कैसे क्वेश्चन होते हैं, इनमें सारे ऑप्शन आपको सही सही लगेंगे, और वो क्या पूछ रहा है, ऐसा कौन सा करेक्टर है जो सिर्फ और सिर्फ मैमल्स में मिलता है और कहीं पर नहीं मिलता है।
डायफ्राम।
बाकी जो पॉइंट्स आप पढ़ोगे वो हम में भी मिलेंगे मैमल्स में, लेकिन बाकी एनिमल ग्रुप में भी मिलेंगे। तो क्वेश्चन को समझने की पहले अप्रोच सही होना चाहिए आपको। आपको ऐसा पॉइंट ढूंढना है जो सिर्फ और सिर्फ मैमल्स में ही मिलता है, समझे? चलिए ढूंढते हैं फिर ऐसा कुछ। देखो डायफ्राम, पहले आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका, diaphragm. Diaphragm present only in mammals, और किसी में नहीं होता है। अगर आप बोलोगे फोर चैम्बर्ड हार्ट, तो बेटा ये तो बर्ड्स के अंदर भी होता है, माना कि मैमल्स में होता है, लेकिन ये जो फोर चैम्बर्ड हार्ट है ये तो बर्ड्स के अंदर भी होता है। तो वो पूछ रहा है सिर्फ मैमल में होता है, ऐसा कैरेक्टर पूछा है उसने, तो ये तो नहीं होगा। थीकोडॉन्ट टीथ, ठीक है, माना कि मैमल्स में थीकोडॉन्ट होते हैं, लेकिन क्रोकोडाइल को भी कौन से दांत होते हैं, थीकोडॉन्ट होते हैं कि नहीं होते हैं, वो तो रेप्टाइल था। अगला देखो बीबी पेरी, अरे बच्चे तो हम भी देते हैं, बच्चे तो वाइपर सांप भी देता है बेटा, एनाकोंडा भी देता है। तो सिर्फ, और ये सारे करेक्टर हम लोग शो करते हैं, no no doubt mammal show करते हैं। वो पूछ रहा है ऐसा करेक्टर जो सिर्फ मैमल करता है, वो हो जाएगा आपका diaphragm. It is present only in mammals. ये आज ये मक्खी ने बहुत परेशान कर रखा है यार। चलिए आगे देखो, retrogressive metamorphosis is found in. Retrogressive मतलब होता है बैकवर्ड, एक होता है फॉरवर्ड, एक होता है बैकवर्ड। यानी जब लार्वा तो एडवांस हो और एडल्ट कैसा हो, वीक हो, पुअरली डेवलप्ड हो। जनरली कैसा होता है, लार्वा पुअरली वीक होता है और एडल्ट क्या होता है, एडवांस होता है। ठीक है, जहां पर उल्टा हो, लार्वा तो यानी बच्चा तो बहुत ही हाईफाई है, एडवांस है, लेकिन एडल्ट कैसा है, पुअरली डेवलप्ड है, उसको हम बोलते हैं रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस। अगर आप इसकी बात करोगे तो ये आपको मिलेगा यूरोकॉर्डेटा में। क्यों? इसका जो लार्वा होता है बेटा वो मोटाइल होता है, तो मोटाइल होना कैसा कैरेक्टर है, एडवांस होना। जबकि इसकी आप एडल्ट देखोगे ना, यूरोकॉर्डेटा के अगर आप एडल्ट देखोगे ना, तो पता है वो कैसे होते हैं, नॉन मोटाइल होते हैं। उसका नाम ही है सी पोटैटो, समुद्री आलू। आलू जैसा दिखता है, बटाटा जैसा, आप देखकर बोल नहीं पाओगे कि ये एनिमल है, ठीक है। तो रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस किसमें मिलेगा आपको? यूरोकॉर्डेटा में मिलेगा। ओके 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 ओके। अगला है स्टिंग रे। रे फिश मतलब जिसके जो फिन होते हैं ना मछली के, वो पंख जैसे होते हैं, बर्ड्स के जैसे, उसको बोलते हैं हम रे फिश। स्टिंग मतलब इसमें एक बोन का एक डंक निकला रहता है, स्टिंग निकला रहता है, तो उसको बोलते हैं स्टिंग रे। ये है बेटा ट्राइगॉन, ट्राइगॉन को बोलते हैं स्टिंग रे, और ये एक प्रकार का कार्टिलेजनस फिश है, समुद्री मछली यानी शार्क का नाम है। ओके चलो बच्चों जल्दी से पूछता जाऊं। सैम, आलोक, हर्ष, मयूरी, ये आर कौन है? Are, who are you are, अपना नाम बताइए बेटा। आर, संजीवनी, सकलेन, खदीजा, श्रद्धा, श्रेया, सुमित। सुमित बेटा समझ में आ रहे हैं क्वेश्चंस?
Yes sir.
हम्म, चलो तो स्टिंगरे किसका नाम होता है? ट्राइगॉन का, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं।
Trigon.
अगला है which is not a true amphibian animal. वो पूछ रहा है इनमें से ट्रू एम्फीबियंस कौन नहीं है, मतलब ऐसा कौन सा एग्जांपल है जो एम्फीबिया क्लास को बिलोंग नहीं करता है। तो देखो सैलामेंडर तो एम्फीबियंस है, टोड तो एम्फीबियंस है, फ्रॉग तो एम्फीबियंस है, टॉर्टोइस नहीं है, कासप, कछुआ, ये किसमें आता है?
Tortoise.
रेप्टाइल्स में आता है। तो क्वेश्चन ने क्या पूछा था, इनमें से कौन सा ट्रू एम्फीबियन एनिमल नहीं है? तो जवाब हो जाएगा हमारा टॉर्टोइस, मतलब कछुआ या कासप। ओके चलो आगे देखते हैं। इंडियन मंकी, अपना इंडियन मंकी जो खेल करने वाले लाते हैं, अरे अपने औरंगाबाद के बगल में दौलताबाद में रहते हैं ना, इंडियन मंकी, रीसस मंकी, उसका जूलॉजिकल नाम बताना आपको, मक्का का मुलेटा होता है पूरा नाम, ठीक है ना।
Macaca.
ओके बाकी ये जो लिखे हैं ना, ये सिमिया, गोरिल्ला, ये आप इवोल्यूशन में आगे चल के पढ़ोगे, प्रोसिमियन, सिमियन, ठीक है ना। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मकाका मुलेटा। मकाका इसका जीनस है, मुलेटा इसकी स्पीसीज नाम होता है, लेकिन जीनस नाम से क्वेश्चन पूछते तो आपको मकाका कम से कम याद होना चाहिए। अपना गौरान, अपना देशी बंदर देखा है ना सबने, उसी को बोलते हैं मकाका। ओके चलो आगे आओ। A Non poisonous snake is, ऐसा सांप जिसमें जहर नहीं है, इसका नाम बताइए।
Yes sir.
सबको पता है वाइपर में जहर होता है बेटा, बंगरस यानी क्रेट में जहर होता है, सी स्नेक तो दुनिया में सबसे ज्यादा जहरीले होते हैं, पाइथन में नहीं होता है बेटा, अजगर में इनको जहर नहीं होता है, पर इसमें ताकत बहुत होती है, ये ताकत के दम पर आपको खा जाता है, मार डालता है और स्वेलो कर लेता है। आप में से किसी ने देखा है क्या बेटा पाइथन? किसी ने देखा है डायरेक्ट? मूवीज में नहीं, टीवी में नहीं, डायरेक्ट किसी ने देखा है क्या? मयूरी,
नहीं सर।
सुमित।
देखा है सर।
हाँ झूठ बोल दो बेटा, कौन सा सर पूछने आ रहा है, कहाँ देखा तुमने, कौन से जंगल में देखा?
सर ये पास ही में थोड़ी झाड़ उधर निकला था सर।
अरे पाइथन नहीं होगा बेटा, कुछ और होगा,
घर के पास। अजगर ही था सर वो पाइथन नहीं मालूम पर अजगर ही था।
क्योंकि तुम छोटे थे तो तुमको छोटा सांप भी बड़ा लग रहा होगा ना। पाइथन बेटा बहुत बड़ा होता है। हाँ ये कुछ बात है, सिद्धार्थ गार्डन में देखा है, श्रद्धा चौधरी ने ये सही जवाब दिया है। सच बोलो तो ऐसा बोलो, श्रद्धा चौधरी का सही जवाब है, सिद्धार्थ गार्डन औरंगाबाद में देखा है।
सर सिद्धार्थ गार्डन में मैंने भी देखा है।
हाँ अब तो सब बोलेंगे, वासु भी बोल रही है, वो तो सबके मजे लेती रहती है, कुछ बोलती नहीं है।
मैं नहीं बोल रही हूँ। मैं नहीं बोल रही हूँ।
अब तो सभी बोल दो सिद्धार्थ गार्डन, अच्छा याद आ गया। और सच में पता है, मतलब मैंने देखा है सिद्धार्थ गार्डन में, ध्यान नहीं आ रहा था, मुझे भी ध्यान आ गया, मैंने भी देखा है, मतलब सच्ची। तो सभी लोगों ने देखा होगा सिद्धार्थ गार्डन में, जिसने नहीं देखा है वो मुझे बोलना, अपन कभी जंगल में जाएँगे, इधर गौताला क्या क्या है यार, महेश माल, वहाँ पकड़ के लाते हैं ना उसको, टेंशन क्यों लेते हो, मैं खड़ा हो जाऊँगा और बच्चों से बोल दूँगा आप लोग पकड़ के लाओ, मैं यहीं पे खड़ा हूँ। टीचर की आज्ञा सर आँखों पर, ऐसा मान के चलना, मैं नहीं पकड़ने जाने वाला।
Yes sir.
कैंगारू, कैंगारू किस ग्रुप को बिलोंग करता है बेटा? तो देखो मोनोट्रेमेटा कुछ नहीं बेटा, ये आपके जो एग लेइंग मैमल्स है ना, उसके एक ऑर्डर का नाम होता है मोनोट्रेमेटा, जिसमें प्लेटिपस आता है। थोड़ा सा टफ नाम है, बट ऐसे टफ नामों को फेस तो करना पड़ेगा ना कभी कभी। चलो मार्सुपेलिया मतलब कैंगारू वाला ग्रुप, मार्सुपेलिया मतलब ये जो मार्सुपियम होता है ना पाउच, कंगारू के पेट पे आपने एक पाउच देखा होगा, उस पाउच के अंदर से उसका बच्चा बैठे बैठे गर्दन निकाल के देखता है ना, टाटा बाय बाय करता है कि नहीं करता है, उस पाउच को बोलते हैं मार्सुपियम। और उस पाउच की वजह से कैंगारू के ग्रुप का नाम होता है मार्सुपेलिया, या फिर उसी को बोलते हैं मेटाथीरिया। तो देखो प्रोटो, प्रोटोथीरिया तो इसी का भाई हो गया, एग लेइंग मैमल प्लेटिपस वाला। इंसेक्टिवोरा ये तो यूथीरियंस का एक ऑर्डर है, तो कंगारू बिलोंग करता है बेटा मार्सुपेलिया को, याद रख लेना आज के बाद। अच्छा नेक्स्ट देखो बेटा, नेक्स्ट एमनियोटा, एमनियोट इंक्लूड्स, सबको पता है, एक होता है एन एमनियोटा, एक होता है एन, पहला होता है एन एमनियोटा, दूसरा होता है एमनियोटा। एन एमनियोटा में क्या आता है? फिश एंड एम्फीबिया, और एमनियोटा में आता है रेप्टाइल, बर्ड्स, मैमल्स। हम तीनों, सांप वाला ग्रुप भी, चिड़िया वाला ग्रुप भी और मैमल्स वाला ग्रुप भी। जल्दी से ढूंढो रेप्टाइल, बर्ड्स, मैमल्स किधर किधर किधर, ये रहे। तो ये तीनों मिलके क्या कहलाते हैं? Amniota. We are all amniotes. चलो आगे देखते हैं जरा, आगे थोड़ा मैं फास्ट लूँगा बेटा, क्योंकि यहाँ पर मैं ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं कर सकता, समझे?
चलिए, cold blooded animal is the one which has, सुबह बच्चों ने टिक कर दिया तो कोल्ड ब्लडेड, बेटा ऐसे जवाब टिक मत करना। मतलब ये बहुत ही हंसने वाले आंसर हुए ना, क्योंकि मैं <laughs> मतलब कब से पढ़ा रहा हूं आपको। दो टाइप के एनिमल्स होते हैं, cold blooded and warm blooded. Cold blooded animal वो होते हैं जो अपने बॉडी के टेम्परेचर को खुद रेगुलेट नहीं कर सकते हैं, मेंटेन नहीं कर सकते हैं। यानी बाहर का जो एनवायरनमेंट है जैसा होगा, ठंडा या गर्म, ये एनिमल्स भी वैसे ही ठंडे या गर्म हो जाएंगे। ये खुद की मर्जी से अपने आप को ठंडा गर्म नहीं कर सकते हैं, इनको बोलते हैं कोल्ड ब्लडेड। कोल्ड ब्लडेड का मतलब कोल्ड ब्लड नहीं होता है, कोई फ्रिज में रख के नहीं आए ये, ठीक है। हाँ, दूसरा होता है वार्म ब्लडेड। वार्म ब्लडेड मतलब गर्म खून वाले, इसमें आते हैं बर्ड्स और हम मैमल्स। यानी हम दो बर्ड्स एंड मैमल्स अपने बॉडी के टेम्परेचर को खुद रेगुलेट करते हैं, खुद पैदा करते हैं। आप सोचो बाहर अगर गर्मी है तो मेरी बॉडी ठंडी रहेगी, या बाहर कितनी भी ठंड है, आप मुझे कश्मीर में भेज दो, आप मुझे साउथ पोल पर भेज दो, नॉर्थ पोल पर भेज दो, आप मुझे स्विट्जरलैंड भेज दो, वहां पर कितनी ठंड है, लेकिन मेरी बॉडी तब भी क्या रहेगी, गर्म रहेगी। लेकिन जो कोल्ड ब्लडेड वाले हैं वो उस ठंड में ठंडे हो जाएंगे। मैं ठंडा नहीं होऊंगा, मैं अपने आप के टेम्परेचर को रेगुलेट कर सकता हूं। अगर आप इंसान की बात करोगे तो हम अपना टेम्परेचर कांस्टेंट कितना मेंटेन कर सकते हैं, 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट या 37 डिग्री सेंटीग्रेड। बाहर कितनी भी ठंड हो, बाहर कितनी भी गर्म हो, मेरा अंदर थर्मामीटर लगाना, मेरा टेम्परेचर इतना ही रहेगा। अगर इससे ज्यादा हो गया तो मुझे बुखार आ गया, इससे कम हो गया तो मैं ठंड लगने से मेरी जान को खतरा है। ओके ओके, तो कोल्ड ब्लडेड का मतलब है ये no regulatory system of body temperature, यानी ये अपने बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट नहीं कर सकते हैं। समझे? समझे मेरे प्यारे बच्चों? बोला करो ना थोड़ा थोड़ा सा।
Yes sir.
हम्म, चलिए, हर्ष ने क्या बोला है सर? थर्टीन क्वेश्चन ही नहीं समझा। कौन सा था थर्टीन? एमनियोटा, जिनमें फीटल मेम्ब्रेन होती है, एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक फीटल मेम्ब्रेन होती है, उसको बोलते हैं एमनियोटा। जिनमें नहीं होती उनको बोलते हैं एन एमनियोटा। अब ये फीटल मेम्ब्रेन क्या है, जब मैं आपको जेनेटिक्स पढ़ाऊंगा, सॉरी रिप्रोडक्शन पढ़ाऊंगा, तब हम उसकी बात कर लेंगे। बाकी मैं इसको कई बार बोल चुका हूं क्लास के अंदर। चलो आगे देखो, आगे आगे आगे। Zoological name of common Indian krait, Bungarus. कहाँ है बंगेरस? ये रहा बेटा। आप पीछे का नाम देखा मत करो, सिर्फ आप जीनस देख लिया करो, आपका आधा काम हो जाएगा, ठीक है। तो जो इंडियन कॉमन क्रैट है या करेत सांप बोलते हैं, क्रैट बोलते हैं, ठीक है। तो ये इसका नाम क्या होता है बेटा? जूलॉजिकल बंगेरस।
हम्म, अगला है कैलोट्स, गिरगिट, गार्डन लिजर्ड। एक होता है कैमिलियन, वो लंबी लंबी जीभ, जीभ निकाल के फेंकता है ना, कीड़ों को चिपका के खाता है, ये भी गिरगिट ही कहलाता है, बट इसको बोलते हैं गार्डन लिजर्ड। तो कैलोट्स लिजर्ड किस ग्रुप में आएगा बेटा? रेप्टाइल्स में आएगा, रेप्टाइल्स में आएगा, रेप्टाइल्स में आएगा।
रेप्टाइल।
ओके, चलो चलो आगे देखो जल्दी से। अगला अपना flight muscle of bird are attach to, याद करो इसका जवाब हो जाएगा कील। बर्ड्स का जो स्टर्नम था, मेरा स्टर्नम कैसा है? फ्लैट है, लेकिन बर्ड्स का जो स्टर्नम है वो कैसा था? ऐसा था, उठा हुआ था, आगे ऐसे उठा हुआ था। उस उठे हुए प्रोजेक्टेड पार्ट ऑफ स्टर्नम को हमने क्या नाम दे दिया था? कील। तो उससे जो चिड़िया उड़ती है ना, तो उड़ने के जो मसल्स हैं वो उसके कील से अटैच होते हैं। ओके, थोड़ा सा टफ है बट इतना भी टफ नहीं कि आप इसको कर नहीं सकते हैं। चलिए आगे देखो, ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है बेटा। प्रीन ग्लैंड अकर्स इन, एनसीईआरटी में लिखा है ये ऑयल ग्लैंड, ठीक है। चिड़ियाओं में एक भी ग्लैंड नहीं होती, इसलिए उनकी स्किन कैसी होती है? ड्राई रफ होती है, सिर्फ एक ग्लैंड होती है, उसको बोलते हैं प्रीन ग्लैंड। और ये एक्चुअली क्या है? ऑयल ग्लैंड, जो उसके क्लोएका के पास में टेल के बेस पर होता है, और इसी ग्लैंड के ऑयल से वो अपने फेदर को सजाता संवारता है। ड्रेसिंग ऑफ फेदर्स चिड़िया करती है, वो किससे करती है? इसी ग्लैंड से करती है। सबने देखा होगा रेस्टिंग कंडीशन में चिड़िया पीछे गर्दन मुड़ के कुछ खुजली जैसी करती रहती है ना, वो अपनी विंग से क्या लगाती रहती है, फेदर से क्या लगाती है? ऑयल, ताकि उसके ऑयल, अ, वाटर प्रूफ बने और रप्चर ना हो, क्योंकि किसी चीज पर हम तेल लगाते हैं ना तो उसकी लाइफ बढ़ जाती है, समझे? तो प्रीन ग्लैंड अकर्स इन, चिड़िया वाला ऑप्शन ढूंढना। ओके, ये आया एप्स आया, एप्स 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 मतलब बर्ड्स। बर्ड्स के अंदर कोई ग्लैंड नहीं होता है, सिर्फ प्रीन ग्लैंड होता है। चलो आपस में, आपस में मत करो बेटा चैटिंग वैटिंग। हम्म, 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 हम्म। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा। ये आपको ट्वेल्थ के एवोल्यूशन में मिल जाएगा, बट मैंने आज ये क्वेश्चन क्यों डाला, ताकि आज आपसे गलत हुआ होने दो, पर ये आपको आगे के लिए याद हो गया। Archaeopteryx is connecting link between reptile and birds. ये बेटा फॉसिल है, आज की डेट में इसका कोई भी एग्जांपल लिविंग नहीं है, ये किसी जमाने में था। सोचो जब रेप्टाइल से बर्ड्स बने थे तो वो किस कंडीशन से बने होंगे? Archaeopteryx. So it is considered as a connecting link between reptile and birds. Reptile और बर्ड्स के बीच की अगर कनेक्टिंग लिंक है तो हम किसको बोलेंगे? आर्कियोप्टेरिक्स। चलिए आगे देखते हैं। Which is not characteristic of all chordates, वो पूछ रहा है इनमें से कौन सी चीज है जो सभी करेक्ट, अ, कॉर्डेट्स का कैरेक्टरिस्टिक फीचर नहीं है। देखो डोर्सल नर्व कॉर्ड तो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, सभी कॉर्डेट में होता है। डायफ्राम सभी कॉर्डेट में होता है।
फेरेंजियल गिल स्लिट्स सभी कॉर्डेट में होता है, सीलोम भी सभी कॉर्डेट में होता है, लेकिन सीलोम कॉर्डेट के अलावा एनिलिडा में भी होता है, मोलस्का में भी होता है, ऑर्थ्रोपोडा में होता है, इकाइनोडर्मेटा में होता है और हेमिकॉर्डेटा में होता है। वो पूछ रहा है ऐसा कौन सा करेक्टर है which is not characteristic feature of all chordates. तो सीलोम सभी में होता है, बहुत बहुत सारों में होता है ना, सिर्फ कॉर्डेट्स में नहीं होता है। तो करेक्ट आंसर ही हो जाएगा, क्योंकि ये तो कॉर्डेट्स में होते ही होते हैं, ये कॉर्डेट्स में होता है बट सिर्फ कॉर्डेट में नहीं होता है। क्वेश्चन ये पूछा जा रहा था कि ऐसे करेक्टर बताइए मतलब जो सिर्फ कॉर्डेट में ही होते हैं। तो कॉर्डेट में बेटा ये तीन होते हैं, ये कॉर्डेट में होता है लेकिन बाकियों में भी होता है, ठीक है। अगला, pneumatic bones occur in, pneumatic मतलब हवा भरी हुई बोन, सबको पता है जो बर्ड्स होते हैं ना, बर्ड्स, बर्ड्स की जो बोन्स होती है लॉन्ग बोन, उनके अंदर एयर कैविटी बन जाती है और इस एयर कैविटी के अंदर क्या भरा होता है, एयर भरा होता है, ठीक है। तो न्यूमेटिक बोन किसमें आ जाएगा बेटा, बर्ड्स में आ जाएगा। तो कौन सा एग्जांपल है बर्ड्स का, पिकॉक, पिजन, सब लोग जानते हैं पिकॉक या पिजन क्या है, चिड़िया का नाम होता है। इतना भी नहीं जानते हो बेटा तो खुदा मालिक है तुम्हारा।
Sir.
Which is a flightless bird, ये तो बता सकते हो, कौन सी चिड़िया जो उड़ नहीं सकती है, जल्दी से बोलो।
Emu.
ईमू, ईमू, एल्बाट्रॉस तो सी गर्ल है बेटा, इसके तो विंग्स बहुत बड़े उड़ती होगी। क्रेन सारस को बोलते हैं उड़ता है। फ्लेमिंगो सबने देखा हो, अफ्रीकन जो सॉल्ट वाटर झील होते हैं उसकी चोंच ऐसी होती है अजीब सी, बैक्टीरिया को फिल्टर करके खाता है। आपने फ्लेमिंगो देखे हैं सबने?
Yes sir.
मेरा हाथ सही है, उसकी बीक जैसा है मेरा हाथ, ऐसे ही होता ना,
Yes sir.
ऐसा लगता है जैसे, अ, Bhargava Sir को सल्यूट कर रहा हूँ। <laughs> तो इसमें ईमू, कीवी, ईमू, ऑस्ट्रिच है ना, ये सब कैसे होते हैं, फ्लाइटलेस बर्ड होते हैं बेटा, आपको मालूम है। अगला देखो, अंडे देने वाले मैमल्स का नाम बताइए। Tell me name of egg laying mammals. ढूंढो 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 ढूंढो। प्लेटिपस। प्लेटिपस किसमें आता है बेटा, प्रोटोथीरिया ग्रुप में आता है, जिसमें, अ, वो एग्जाम्पल आते हैं जो अंडे देते हैं। ओके, यानी ये है तो हमारी तरह मैमल्स, लेकिन अंडे देता है, जबकि हम बच्चे पैदा करते हैं, फिर भी हमारे ग्रुप में शामिल है। <laughs> एग लेइंग मैमल एज हो गया ना, ये रिपीट हो गया क्या? चलो ठीक है, हो गया अपना प्लेटिपस। नेक्स्ट देखो, in fishes the kidney is, सबको पता है फिश और एम्फीबिया की किडनी कैसी होती है बेटा,
Mesonephric.
Mesonephric.
Mesonephric kidney. हमने इतनी बार पढ़ा है, इतनी बार डिस्कस किया है, इतनी बार मैं आपके सामने चिल्लाया कि शायद आपके दिमाग में, आपके जहन में, आपके खून में ये आंसर ठूस ठूस के मैंने भर दिया है, मुझे ऐसा लगता है। अब भी अगर गलती करोगे ना तो फिर मैं क्या करूं बताओ यार।
मैं क्या करूं, मुझे कोई पनिशमेंट मिलना चाहिए क्या इसके लिए? नहीं, आपको पढ़ाई करनी।
नो सर, हमारी गलती है।
अगला है देखो, a poisonous lizard is, a poisonous lizard is, यानी दुनिया में ऐसी कौन सी छिपकली जिसमें जहर होता है। मैं आपको पहले ही बता रहा हूं, दुनिया में किसी भी लिजर्ड को पॉइजन नहीं होता है, सारी लिजर्ड पॉइजन लेस होते हैं। आप पता नहीं क्यों डरते हो कि एक छिपकली आती तो पूरी क्लास चिल्लाने लगती है। घर में एक छिपकली आ, आ जाती है तो शादियों में पूरा बखेड़ा मच जाता है, लोग इधर से उधर भागने लगते हैं, पता नहीं कोई बड़ा बैटल छिड़ गया हो। क्यों डरते हो? छिपकली में जहर नहीं होता, सिर्फ एक छिपकली को जहर होता है, उसका नाम होता है हेलोडर्मा। इससे आपने हेलो किया तो आप अपनी जिंदगी से टाटा बाय बाय कर दोगे। हेलोडर्मा को हम बोलते हैं जिला मॉन्स्टर। ये दुनिया की मात्र एक पॉइजनस लिजर्ड है, बाकी किसी लिजर्ड में जहर नहीं होता। जो आपको बोलते हैं वो आपसे झूठ बोलते हैं, नहीं होता है, मैं कह रहा हूं, ठीक है। तो आज के बाद डरोगे? संजीवनी डरोगी क्या?
नहीं। नहीं सर।
ठीक है, संजीवनी ने बोला नहीं डरेंगे। कल संजीवनी आएगी तो उसके पास में मैं छिपकली रखूंगा, देखता हूं डरती कि नहीं डरती है। वासु ने, वासु मैं तो जो बोलता प्रैक्टिकल करता हूँ, आपने बोला डर नहीं लगेगा, अच्छी बात है, अच्छी बात है। आप अगर साइंस को फॉलो कर रहे हो, मैन वर्सेस वाइल्ड को फॉलो कर रहे हो, आपको पता है जहर नहीं तो क्यों डरना। फिर भी हम चींटी से डर जाते हैं। डरना हमारे स्वभाव में होता है, ऐसा नहीं कि उसमें जहर ऐसे डरना चाहिए। एक चींटी भी आती है तो छोटे बच्चे डर के भाग जाते हैं, जबकि इतनी सी चींटी और इतना बड़ा बच्चा। चलिए, ऑल कॉर्डेट्स पॉजेज, वो पूछ रहा है सारे के सारे कॉर्डेट्स में क्या होता है? एक्सोस्केलेटन सारे कॉर्डेट्स में होता है क्या?
नो।
कॉर्डेट्स में तो क्या बोल रहा है वो, नहीं होता है भैया। लिम्स होते हैं क्या? नहीं होते हैं।
नो।
लिम्स कहाँ, मछलियों में कहां पर है? एक्सोस्केलेटन उसमें कहां पर है? साइक्लोस्टोमेटा में। स्कल सेफेलोकॉर्डेटा में कहां है? ठीक है, तो ये जरूर है जो एक्सियल स्केलेटल रॉड है ना, नोटोकॉर्ड, देखो यहाँ पे इसको पकड़ो आप, नोटोकॉर्ड सभी कॉर्डेट्स में होता है, जबकि एक्सोस्केलेटन कुछ में है कुछ में नहीं है। लिम्स कुछ में है कुछ में नहीं है। लिम्स मुझ में है, मछली में क्या है? मछली में तो फिन्स है, फिन है, फिन, ओके। ऐसी स्कल मुझ में स्कल है, बाकी सब में कहाँ है? मतलब जो यूरोकॉर्डेटा उनमें कहाँ है? ओके, ऐसा क्वेश्चन का मतलब था। तो यहाँ पर जो फेमस पॉइंट है उसको आप कैच कर लिया करो, नोटोकॉर्ड सभी कॉर्डेट्स में होगा ही, हंड्रेड परसेंट होगा। ओके, चलो आगे देखो, which one is a link between chordates and non chordates. बहुत से बच्चों ने टैडपोल लार्वा टिक किया था बेटा। टैडपोल लार्वा तो फिश और एम्फीबिया के बीच की लिंक मान सकता हूं मैं। क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे नॉन कॉर्डेट और कॉर्डेट्स के बीच की कनेक्टिव लिंक क्या है, तो वो क्या हो जाएगा, हेमिकॉर्डेटा, मतलब उसका एग्जांपल है बैलेनोग्लॉसस। बैलेनोग्लॉसस हेमिकॉर्डेटा का एग्जांपल है और ये नॉन कॉर्डेट और कॉर्डेट के बीच की लिंक है। मतलब हम कॉर्डेट जब नॉन कॉर्डेट से बन रहे थे, बीच में ये वाली कंडीशन थी जिसमें कुछ कैरेक्टर हमारे जैसे हैं कॉर्डेट जैसे और कुछ कैरेक्टर्स के नॉन कॉर्डेट जैसे हैं, समझे। चलो आगे देखते हैं, आगे जल्दी जल्दी। In which of the following is notochord, in which of the following is notochord is absent. इनमें से नोटोकॉर्ड किसमें नहीं है? लार्वल ऑफ ट्यूनिकेट में है, एम्फीऑक्सस में है, मिक्सिन में है। देखो एडल्ट ट्यूनिकेट में नहीं है, यानी ट्यूनिकेट के लार्वा में तो है, याद करो notochord present in the tail region of larva in Urochordata, यानी यूरोकॉर्डेटा में नोटोकॉर्ड है बट लार्वा में है, लार्वा की पूंछ में है, एडल्ट में नहीं है, इसलिए आंसर ही हो जाएगा इसमें नोटोकॉर्ड नहीं है। इसमें तो जिंदगी भर होता है, इसमें भी जिंदगी भर होता है, इसमें, अ, लार्वा में था। वो पूछ रहा किसमें नहीं है, तो जवाब हो जाएगा एडल्ट ट्यूनिकेट। थोड़ा सा ट्विस्टिंग क्वेश्चन था, थोड़ा बहुत दिमाग लगाते आपसे आंसर जरूर निकल के आता। एसिडिया बिलोंग टू सब फाइलम, सबको पता है। ऐसी डोली, शिल्पा की ऐसी डोली उठाओ कि दिल मैनिया मैनिया हो जाए। आई कुछ ट्रिक याद आपको? शिल्पा की ऐसी डोली उठाओ, सेल्पा, शिल्पा की ऐसी एसिडिया, डोली मतलब डोलियोलम, दिल मैनिया मतलब हार्ड मानिया।
Sir I I
कुछ याद आया आपको? उस ट्रिक से आप याद कर सकते हो। एसिडिया किसमें आ जाएगा, जल्दी से बोलो।
Urochordata.
Urochordata में आ जाएगा, यूरोकॉर्डेटा में आ जाएगा बेटा। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एयर ब्लैडर, स्विम ब्लैडर किसमें होता है? मैंने क्लास में मछली का डिसेक्शन भी करवाया था, आप लोगों ने स्विम ब्लैडर को पंक्चर कर दिया था। तो ये होता है बेटा मछलियों में होता है, बोनी फिश में। ये शार्क है, ये शार्क है, टॉर्पीडो, एयर ब्लैडर का एनाबिस हो जाएगा बेटा। आपको क्या टिक करना है, सिर्फ बोनी फिश का एग्जांपल ढूंढना था, थोड़ा सा टफ है, लेकिन आप अप्रोच कैसी रखो कि आप शार्क को पहचान लो, तो शार्क वाले ऑप्शन टिक मत करना, क्योंकि स्विम ब्लैडर किसमें होता है, बोनी फिश में होता है, जिससे वो फ्लोट कर सकते हैं। शार्क में एयर ब्लैडर या स्विम ब्लैडर नहीं होता है, जिसकी वजह से उनको लगातार स्विम करना पड़ता है, तैरना पड़ता है, ताकि वो डूब ना जाए। ये लाइन एनसीईआरटी में लिखी है। ओके चलो आगे देखो, shark and rays belong to class. Shark मछली या रे मतलब वो स्टिंग रे वगैरह किसमें आती है?
कार्टिलेजिनस फिश में आती हैं। तो कार्टिलेजिनस मतलब कॉन्ड्रिक्थीज, कॉन्ड्री मतलब कार्टिलेज और इक्थिया मतलब फिश, यानी कार्टिलेजिनस फिश को हम क्या बोलते हैं? कॉन्ड्रिक्थीज बोलते हैं। तो शार्क मछली किसमें आती है? इसमें आती है कॉन्ड्रिक्थीज में। ओके चलो, this class of animal are all ectoparasite. वो पूछ रहा है इनमें से कौन से एक्टोपैरासाइट हैं मछलियों पर?
Cyclostoma.
Cyclostome.
सबको पता है कौन होता है, जल्दी बोलो। साइक्लोस्टोम। साइक्लोस्टोमेट में जो एग्जांपल होते हैं ना आपके, वो सब क्या होते हैं? साइक्लोस्टोम के एग्जांपल क्या है? पेट्रोमाइजोन, लेप्रे, लैम्प्रे, हैगफिश, ये क्या है? Ectoparasite on some fishes. NCERT का वर्ड है, याद कर लेना बेटा, ये क्वेश्चन का जवाब साइक्लोस्टोमेटा होगा। नेक्स्ट है अपना, to which category dinosaurs belong. ये तो बहुत ही फुल टॉस बॉल है यार, बहुत फुल टॉस बॉल है। डायनासोर किसको बिलोंग करते थे बेटा?
Reptile.
Reptiles को करते थे। लेकिन क्या डायनासोर आज की डेट में जिंदा है?
No.
No sir, extinct.
नहीं, ये कैसे एक्सटिंक्ट हैं, किसी जमाने में जुरासिक टाइम पर हुआ करते थे, आज नहीं है, लेकिन उस टाइम पर हुआ करते थे, सही बात है। बट किस फाइलम में आते होंगे, किस ग्रुप में आते होंगे, सॉरी किस क्लास में आते होंगे? रेप्टाइल्स में आते हैं, ठीक है ना।
Reptile.
जितने भी डायनासोर हैं वो किस क्लास को बिलोंग करते थे? थे मतलब ये खत्म हो चुके हैं, रेप्टाइल्स को करते थे। ओके आगे देखो, which is not a bird, कौन सा इनमें से बर्ड नहीं है? चिड़िया नहीं है। पेवो तो भैया मोर का नाम है, स्तुतियो तो ऑस्ट्रिच का नाम है, कोलुम्बा किसका नाम है?
Astute.
पिजन, कबूतर का नाम है।
Pigeon.
टेस्टुडो, आया कुछ याद? कासप,
Tortoise.
हाँ सर।
ठीक है, ये रेप्टाइल्स था। आगे देखो, both hepatic and renal portal system are found in. देखो जरा, हेपेटिक पोर्टल सिस्टम तो लगभग सारे कॉर्डेट्स में पाया जाता है। रीनल पोर्टल सिस्टम जो शुरू में फिश, एम्फीबिया और रेप्टाइल्स है वहीं तक पाया जाता है, बर्ड्स और मैमल्स में नहीं होता है। तो आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है इसमें ये वाला, फिश, एम्फीबिया और रेप्टाइल्स, ठीक है, क्योंकि इनमें हेपेटिक पोर्टल सिस्टम तो सब में होगा, लेकिन रीनल पोर्टल सिस्टम सिर्फ इनमें होगा।
Sir.
तो इनमें दोनों आ गए ना, बोथ हेपेटिक भी आ गया और रीनल भी आ गया। ओके
सर.
हाँ,
Sir rabbit में रीनल पोर्टल होता है ना?
इसमें
रैबिट में।
भाई रैबिट तो मैमल्स उसमें कैसे हो जाएगा?
सर पढ़ा था।
नहीं, गलत पड़ा होगा बेटा, ऑनलाइन रिकॉर्ड में बात कर रहा हूँ, गलत पड़ा था, कैसे हो जाएगा? मैमल्स में रीनल पोर्टल सिस्टम नहीं होता है, रैबिट यानी ससा मैमल्स को आता है तो ये नहीं हो सकता है। फिश और एम्फीबिया में हाईली डेवलप्ड होता है और रेप्टाइल्स में होता है, बट रिड्यूस होना स्टार्ट हो जाता है और बर्ड्स और मैमल्स तक आते आते रीनल पोर्टल सिस्टम खत्म हो जाता है। बर्ड्स और मैमल्स में नहीं होता है बेटा, नक्को नहीं होता है।
चलो आगे देखते हैं। Identify and select the correct match of column one two and third. अच्छा ठीक है, सिलेक्ट करना है तो करेक्ट मैचिंग करना है। चलो ठीक है, करते हैं। अर्थवॉर्म एनिलिडा फाइलम का एग्जाम्पल है, सही बात है, लेकिन एनिलिडा सुपर क्लास नहीं है बेटा, तो ये क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। फ्रॉग का नाम राना टिग्रीना तो है, लेकिन राना स्पीसीज नहीं है बेटा, जीनस है, तो ये भी रॉन्ग हो जाएगा। लांसलेट वर्टिब्रेटा डिवीजन नहीं बेटा, बताओ इसका जवाब क्या हो जाएगा। लांसलेट क्या है?
सिफेलो।
सेफेलोकॉर्डेटा है, सिफेलोकॉर्डेटा, इसलिए ये भी रॉन्ग हो जाएगा। वालरस सील जैसा होता है, इसके आगे दांत होते हैं ऐसे लंबे लंबे, बर्फ पर रहता है, आप गूगल करके देख लेना। ये मैमेलिया है और मैमल एक क्लास का नाम होता है, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ नंबर का। आगे देखते हैं सोडोरिफिक। आपको ये क्वेश्चन टफ लगता तो मैंने इसको थोड़ा सा चेंज करके आपको आसान कर दिया। Sweat glands are characteristic feature, पसीने वाली ग्लैंड कहां पर होती हैं? मुझ में होती है। मैं मतलब Mammals, birds, mammals, poisonous snake, toad.
Mammal.
इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बेटा? मैमल्स। आगे देखो, which among these is correct combination of aquatic mammals. इनमें से कौन-कौन से पानी में रहने वाले मैमल्स हैं? मैमल्स पूछा उसने, तो पहले जो मछलियों वाले ऑप्शन में उसको हटा दूंगा।
Whales,
शार्क लगा है तो ये तो नहीं होगा। ट्राइगोन भी क्या होता है? स्टिंगरे मछली, ये भी नहीं होगा। और ट्राइगोन यहाँ पे लगा है तो ये भी नहीं होगा। तो आंसर तो वैसे निकल आया ब्लू व्हेल, व्हेल मतलब ब्लू व्हेल से है, डॉल्फिन और सील, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि ये तीनों एग्जाम्पल एक्वेटिक मैमल्स के एग्जाम्पल हैं। अगर ये आपको नहीं भी आता तो आप तो जहां जहां मछली मछली वाले नाम आ रहे हैं ना, वो हटा दो। अगला है vertebral column is cartilaginous in. Vertebral column cartilage का बना होता है किसमें? लैम्प्रे, हैगफिश, मिक्सिन, ऑल, सब में होता है बेटा, क्योंकि ये आप पढ़ोगे एनसीईआरटी की लाइन है, मैच कर जाएगा, क्योंकि ये सबके सब किसको बिलोंग कर रहे हैं बेटा?
Chordata.
Cyclostomata को। और साइक्लोस्टोमेटा में जो वर्टिब्रल कॉलम है वो बोन का नहीं बना है, वो काय का बना है? कार्टिलेज का बना है, समझे? शार्क में भी बना है कार्टिलेज का और साइक्लोस्टोमेटा के अंदर भी कार्टिलेज का ही बना है। Six to fifteen pairs of gill slits present in, जल्दी से बोलो बेटा। देखो बोनी फिश में कितने होते हैं? चार पेयर गिल्स होते हैं। कार्टिलेजिनस में कितने होते हैं? पांच से सात पेयर होते हैं। साइक्लोस्टोमेटा में छह से पंद्रह पेयर होते हैं।
Cyclostomata.
तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बेटा? साइक्लोस्टोमेटा हो जाएगा। ओके, आगे देखो, operculum is covering of, operculum किसकी कवरिंग है? सांगा मला लवकर,
Gills.
हम्म गिल्स की कवरिंग है।
गिल्स के सर।
बोनी फ़िश में, बोनी फ़िश में जो गिल्स होते हैं उनके ऊपर एक कवर होता है, उसको बोलते हैं गिल कवर या ओपरकुलम। तो गिल की कवरिंग का नाम बोनी फ़िश में क्या हो गया? ओपरकुलम। तो ये बाकी ऑप्शंस नहीं होंगे बेटा, इसका आंसर हो जाएगा गिल्स। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, which one is aquarium fish. NCERT की लाइन से उठाया हुआ क्वेश्चन है, जल्दी से एग्जांपल वही है, कौन सी इनमें से एक्वेरियम फ़िश है? देखो बेटा ये तो आ, क्या बोलते हैं, शार्क मछलियाँ हैं, ये बोनी फ़िश है, हिप्पोकैम्पस, ये एक्वेरियम में नहीं पालती है, तो समंदर के अंदर होता है।
Betta.
कार्केरोडॉन भैया ये तो ग्रेट व्हाइट शार्क है, बहुत बड़ी है। एक्सोसीटस, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा, बेटा। ठीक है, फाइटिंग फ़िश बोलते हैं, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। ये किसमें आते हैं?
Yes sir.
एक्वेरियम फ़िश में आते हैं। बेटा भी आता है और एक और आता है टीरोफाइलम एंजल फ़िश। ये दो एग्जाम्पल लिखे हैं, आप अच्छे से याद कीजिए। Next, heterodont teeth present in, NCERT इसको लिखा है, लिखता है इस चैप्टर में, डिफरेंट टाइप्स ऑफ टीथ किसमें होते हैं? डिफरेंट टाइप ऑफ टीथ मतलब मैं हेट्रोडोंट दांतों की बात कर रहा हूं, सबको पता है मैमल्स में होते हैं। अब इनमें से मैमल्स को पहचानना है। ये तो बेटा वल्चर है, ये मेंढक है, ये छिपकली है। फेलिस मतलब होता है क्या? मांझर, बिल्ली, कैट।
Cat.
तो कैट के लिए क्या जवाब हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए? हेट्रोडोंट टीथ के लिए क्या जवाब हो जाएगा? मैमल्स। और इनमें से मैमल्स किसका एग्जांपल कौन है? बिल्ली, फेलिस, फेलिस डोमेस्टिका। ओके, इंसान भी होता तो भी आप टिक कर देते, बट मुझे एनसीईआरटी से पेपर को थोड़ा सा चेंज करना रहता है। Fertilization is internal in mammals में इंटरनल होता है बेटा, बर्ड्स में इंटरनल होता है, रेप्टाइल्स में इंटरनल होता है, सब में इंटरनल होता है।
Yes sir, all the above.
ये भी बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। इन क्वेश्चन को तो आप खुद इमेजिन करके सोच कर भी आंसर टिक करते थे। तो इन सब में फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है। ठीक है, चलो लास्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Yes sir.
इक्वस, ये हमारे हॉर्स का नाम है, घोड़े का नाम है, तो इसका आंसर हो जाएगा हॉर्स।
Horse.
ये हॉर्स बेटा मैमल्स है, सी हॉर्स तो मछली का नाम है बेटा, हिप्पोकैम्पस, तो सी हॉर्स नहीं, ये हॉर्स टिक करना था आपको। ब्लू व्हेल मैमल है, सब जानते हैं। तो इक्वस का मतलब होता है हॉर्स, घोड़ा। आई होप, मुझे लगता है अभी आपको समझ में आ गया होगा, कोई भी क्वेश्चन आपको ऐसा नहीं लगा होगा जो टफ या टेंशन दे रहा है आपको। चलिए तो कल मैं स्टार्ट करूंगा नया chapter living world. Okay, so तैयार रहिए कल का चैप्टर पढ़ने के लिए। आज के लिए इतना काफी है, तब तक के लिए tata, bye bye, good night. कल फिर से मिलते हैं। Okay bye.
Thank you sir.
Okay okay, thank you,
Bye sir.
bye bye.